Hello everyone, welcome to Reiki healing world eight. I hope आप सब अच्छे होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे और मैं भी एकदम अच्छी हूँ। मैं आ गई हूँ एक फ्रेश टॉपिक लेके। ये टॉपिक होने वाला है कैसे आप इजीली पैसे को आकर्षित कर सकते हैं। चलिए, जो भी इस चैनल पे न्यू हैं उन सभी के लिए मेरा नाम मीनू सिंह है और इस चैनल पे मैं बात करती हूँ law of attraction, meditation, healing, spirituality की। सो चलिए देखिए, पैसा ना बहुत ही आसान चीज़ है। जैसे कि अब्राहम कहती हैं, पैसा सिर्फ एनर्जी है। अगर हम सोच रहे हैं कि पैसा बहुत मुश्किल है, पैसा पेड़ों पे नहीं उगता है, या पैसा ऐसे ही थोड़ी ना है कि नदी की तरह बह रहा है, ठीक है, या पैसे के लिए जो भी आपकी नेगेटिव रीप्रोग्रामिंग है उस वजह से भी हमारे पास पैसा नहीं आता है, मोस्ट ऑफ the time देखा गया है, ठीक है। अब जैसे मेरे पास इतने सारे क्लाइंट्स आते रहते हैं, किसी को ऑब्वियसली रिलेशनशिप और पैसे की ही आज के टाइम पे ज़्यादा दिक्कतें हैं। सो, उन सभी को भी मैं एक आप मनी यंत्र की मैं प्रेफरेंस देती हूँ जो कि आप लोग अपने पर्स में रख सकते हो, उससे भी आपके पास पैसा आता है। और उसमें भी पीछे मनी से रिलेटेड अच्छी अच्छी अफर्मेशंस लिखी गई हैं जिनको रोज़ पढ़ना होता है या वीक में एक बार आप पढ़ सकते हो, उससे भी आप पैसा आकर्षित करते हो। दूसरा, पैसा है क्या? पैसा एक्चुअल में एक एनर्जी है। आपके घर में एक रुपया दो रुपये तो कहीं ना कहीं होंगे ही, तो आप जो है उस पैसे को अपने पास रखें और उसे ब्लेस करें that I am so so abundant, I am so so lucky and rich. इस तरीके की बात करें, पैसे के साथ बात करने की कोशिश करें। अब बहुत सारे केस में क्या होता है कि आप बहुत मेहनत कर रहे हैं, आप किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं और साथ वाला बिल्कुल कुछ भी नहीं करता, वो ईजिली खा रहा है, पी रहा है, घूम रहा है और उसको आपसे ज़्यादा पैसे मिल रहे हैं। या आप कहीं पे जॉब करते हैं, ठीक है, आपका कोलीग आपसे कम मेहनत में ज़्यादा प्रॉफिट ले रहा है, आप उस टाइम क्या सोचते हैं? उसे गालियाँ देते हैं, बॉस को गालियाँ देते हैं, गिल्ट में जाते हैं, गुस्सा करते हैं, ईर्ष्या करते हैं कि यार ये क्या है, ये इतना कमा रहा है, मैं उतना नहीं कमा पा रही हूँ या पा रहा हूँ, है ना, क्यों मेरे साथ ऐसे होता है, डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, बेरोजगारी ही बेरोजगारी है, सब देश में ऐसे है वैसे है, सब सरकार बेकार है। तो भाई सबसे पहले कोसना बंद कर दें, स्टॉप कर दें सारी चीज़ें, क्रिटिसाइज़ करना रोक दें, बंद कर दें। क्योंकि जिस चीज़ पे हमारा कंट्रोल नहीं है, जिस चीज़ को हम नहीं बदल सकते हैं, उसमें हम एनर्जी गलत तरीके से एनर्जी लगाते हैं, ये ऐसा कर रहे हैं वैसा कर रहे हैं, उस वजह से आपकी मैनिफेस्टेशंस नहीं होती हैं मोस्ट ऑफ the time.
ठीक है। सो आप अपने साथ चेक करें, अपने आप को देखें कि मैं ऐसा ऐसा कर रहा हूँ या कर रही हूँ। अगर ऐसा आप कर रहे हैं सो प्लीज़ स्टॉप कर दें, ज़्यादा नहीं हफ्ता दस दिन स्टॉप करें। इससे आपको अपने आप पता चल जाएगा क्या डिफरेंस है, कि एक्चुअल में ये चीज़ काम करती है या नहीं कर रही, आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, ठीक है। एंड सेकंड, आपने पैसे के लिए पॉजिटिव लिखना सोचना शुरू कर देना है। जैसे अभी आपके पास कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, सो आपने कुछ पहना होगा। आप अगर ये वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच पा रहा है, it means आपके पास फ़ोन है, आपके पास नेटवर्क है, इंटरनेट है, ठीक है। इंटरनेट है, it means आपने अपने फ़ोन को रिचार्ज किया होगा। ऑब्वियस अगर आपके पास फ़ोन है, तीन सौ चार सौ रुपये का तो रिचार्ज होता ही है आज के टाइम में हर मोबाइल में। आप यूट्यूब चला रहे हो, आप देख पा रहे हो, ये वीडियो आप तक आ पा रहा है, आप सुन पा रहे हो, it means आपके कान आपको हेल्प कर रहे हैं। सो, हमारे पास कितना कुछ है, हमने जो कपड़े पहने वो ही पैसों से ही आए हैं, फ्री में तो कोई दे के नहीं गया अपने को, है ना। सो, अगर आपके पास बेसिक चीज़ें हैं, जैसे आपके पास छोटा सा चाहे किराए का घर है, you should grateful for that, है ना, ग्रेटफुल हो जाए उस चीज़ के लिए। आपने कपड़ा पहना है, चाहे वो ब्रांड का है, नॉन ब्रांड का है, जैसा मर्जी है, आपने कपड़ा पहना है, आपका शरीर ढक रहा है, आप उसके लिए thanks करेंगे। सेकंड, आप अच्छे से सुन पा रहे हो, बोल पा रहे हो, इस वीडियो को देख पा रहे हो, अपनी बॉडी का thanks करें। सो, अपने आप को ना, अपने आप को ट्रांसफ़र करना है, अपनी एनर्जी को ट्रांसम्यूट करनी, एनर्जी इधर से उधर ले जाना कहते हैं इसको, ट्रांसम्यूट करना एनर्जी को। भाई आपने एक एनर्जी है, नेगेटिव है, बहुत सारे पैटर्न है, पास्ट की रिप्रोग्रामिंग है, ज़रा सा पैसा आता है उससे दुगना खर्च हो जाता है, ठीक है। बहुत ज़्यादा मेहनत करने के बाद, बारह-बारह घंटे जॉब करने के बाद आपको जो है वो दो हज़ार या पाँच हज़ार मिल रहा है या दस हज़ार मिल रहा है, ठीक है। सो क्यों? क्योंकि आपने उस चीज़ को इतना अपने माइंड में सोचा हुआ है, इस सोच को आपको ख़त्म करना पड़ेगा। I don't know मैं कैसे बोल रही हूँ, आप लोग ये चीज़ फील कर पा रहे हो या नहीं, but most of the time क्या होता है कि हम पैसे को क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, पैसा लड़ाई की जड़ है, पैसे की वजह से ही दिक्कतें हैं, पैसा अगर आज औरत भी कमा रही है, आदमी भी कमा रहा है, तब भी घर में फाइट है। क्यों? कहते हैं कि भाई दोनों वर्किंग है, दोनों के पास टाइम नहीं है, ये है वो है, बहुत सारी चीज़ें हैं। सो, आपको जो फोकस करना है, आपको जो अपनी एनर्जी लगानी है वो पॉजिटिविटी की तरफ लगानी है। आप अफर्म करें that I want money, I receive money, मैं यूनिवर्स का सबसे अमीर बच्चा हूँ।
और अगर आपकी आँखों के सामने लोग घर बना रहे हैं, जॉब मैनिफेस्ट कर रहे हैं, जॉब मैनिफेस्ट करना इन द सेंस कि कोई अच्छा अर्न कर रहा है, है ना, सो इट मीन्स ये यूनिवर्स में ऑलरेडी है। आप तो ऐसा आउट ऑफ द वोर्टेक्स जाके तो कोई चीज़ मांग नहीं रहे हो ना। आप समझ पाए मैं क्या कहना चाह रही हूँ? सो आपने अपने आसपास की चीज़ों को अप्रिशिएट करना है कि अगर आपका पड़ोस का बच्चा, पड़ोसी का कोई बच्चा वो अच्छी जॉब अट्रैक्ट कर रहा है, अच्छे पैकेज वाला उसका नौकरी लग गया है, तो आपने बोलना है वाओ यूनिवर्स, अगर ये कर सकता है तो मैं भी कर सकता हूँ, अगर ये चीज़ है तो मेरे साथ भी ये चीज़ हो सकती है। जैसे मेरा ये बहुत डोमिनेंट डिज़ायर है कि I want silver button, golden button, diamond button, है ना, जो यूट्यूब का हमें मिलता है। सो, मुझे लगातार वही रिफ्लेक्ट हो रहा है किसी व्लॉगर के थ्रू या चैनल पे। सो, मैं उस चीज़ को देख के इतना खुश हो रही हूँ कि यूनिवर्स, इट मीन्स ये पैरेलल यूनिवर्स में मैनिफेस्ट हो रही है चीज़, मेरे तक अभी नहीं पहुँचा है, इट मीन्स प्रोसेस में टाइम लगेगा, ठीक है। जितनी बड़ी डिजायर है उतना बड़ा कॉन्ट्रास्ट है। आप समझ पाए? सो, आपने क्या करना है, मनी के लिए पॉजिटिव चीजें लिखना शुरू करो। मनी बहुत आसान है अपनी लाइफ में अट्रैक्ट कर पाना, बहुत आसान है। आपने सिर्फ इक्वेशन समझनी है कि माइंड में ना क्रिटिसिज्म हो कि कोई एक्टर एक्ट्रेसेस हैं, इनको तो क्या है, इतने मज़े हैं, ये तो अमीर ख़ानदान में पैदा हुए हैं, इनको तो कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, हम तो हार्ड वर्क कर रहे हैं। नहीं भाई, कई बार आपने देखा होगा एक मज़दूर का बच्चा भी I P S I S बनता है, उसकी एनर्जीज हैं, उसने वो एनर्जी लगाई है। सो अगर हम क्रिटिसिज्म करेंगे।